देखिए, जिस तरह की भाषा आज राहुल गांधी बोल रहे हैं, उसी तरह की भाषा आज बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी भी बोल रहे हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने उनको रेल मंत्री बनाया और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवकों ने उनको पंद्रह साल तक मुख्यमंत्री भी बनाया। ये तो योगदान उनके साथ ही है। और जहाँ तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, उसको किसी को ना सफाई देनी है ना साबित करना है। ये मुल्क से मोहब्बत करने वाला, राष्ट्र से प्रेम करने वाला संगठन है और इसके बारे में बोलते हुए राजनीतिक लोगों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उनके बारे में थोड़ी जानकारी हासिल करके ही बोलना चाहिए। और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने देश के लिए क्या किया, ये पूरे देश के लोगों को मालूम है। अगर हमारे विरोध में गए हुए नेता को नहीं मालूम है तो क्या कहा जा सकता है।
सर, साथ में है कि 2024 में राहुल गांधी को पीएम कैंडिडेट देखने में कोई परेशानी नहीं है।
देखिए, प्रधानमंत्री पद के विपक्ष के उम्मीदवार के लिए अभी से द्वंद्व चल रहा है। जब से कमलनाथ जी ने बयान दिया है कि वो विपक्ष के प्रधानमंत्री के उम्मीदवार होंगे, तब से जिन लोगों ने भी सपने देखे हैं प्रधानमंत्री पद के, वैसे तो वो सपने ही रहने वाले हैं, लेकिन चाहे वो केसीआर हो, Nitish Kumar जी हों, या वो ममता बनर्जी हों, या अरविंद केजरीवाल हों, हर राज्य में एक उम्मीदवार बैठा है और वो संयुक्त उम्मीदवार होगा या नहीं होगा, सब एक नकार रहे हैं कि हम नहीं होंगे तो हम नहीं होंगे। लेकिन हमें मालूम है कि कई लोग विपक्ष में पहले से उम्मीदवार बनकर तैयार हैं। Nitish Kumar जी कहते हैं कि वो उम्मीदवार नहीं है, लेकिन उनकी पार्टी उन्हें उम्मीदवार बताती है। उसी तरह राष्ट्रीय जनता दल के नेता भी उनको उम्मीदवार बताते हैं। तो विपक्ष में अभी उम्मीदवार को लेके ही द्वंद्व है, जबकि पूरे देश ने तय कर लिया है कि 2024 में नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में अपार बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। उम्मीदवार कोई भी हो सकता है। जब आप चुनाव विधानसभा लोकसभा का होता है तो हज़ारों उम्मीदवार हो जाते हैं, लेकिन जीतता कोई एक है। और अभी देश में जिस तरह नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता है, जिस तरह देश आगे बढ़ रहा है, नरेंद्र मोदी जी ही प्रधानमंत्री 2024 में बनेंगे, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है।
राहुल गांधी का कहना है कि सेंटर जो है वो आर्मी के पीछे छुप कर एक तरीके से कायरता कर रही है, बताएं बॉर्डर पर क्या हो रहा है।
देखिए, राहुल जी का ये बयान बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। ये सेंट्रल पे हमला नहीं है, बल्कि फिर से आर्मी और एयरफोर्स पे का नाम लेके जिस तरह की बातें वो करते हैं, अपने देश के सैनिकों का सम्मान कीजिए। पहले ये कहना कि हमारे सैनिक चाइना से पिट रहे हैं, फिर कहना चाइना ने ज़मीन कब्जा कर ली है, फिर कहना कि ये भारत चाइना से डरता है, इस तरह की भाषा राहुल जी को नहीं बोलनी चाहिए। इससे देश के सैनिकों का मनोबल गिरता है। हमारे सैनिक सक्षम हैं, किसी भी देश को जवाब देने की स्थिति में है। और जैसा हमारे नेता अमित शाह जी ने कहा है, भारत की एक इंच ज़मीन भी दुनिया की कोई ताकत भारत से छीन नहीं सकती।
एक महबूबा मुफ्ती का है अगर बोले तो उसने जम्मू कश्मीर को लेकर डी वाई चंद्रचूड़ जो सीजेआई हैं उनको लिख के कहा है कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो वायलेट हो रहे हैं।
देखिए, महबूबा मुफ्ती कोई न कोई बहाना इस देश को बदनाम करने का अपनाती रहती है। एक बार तो ये कहा था कि अगर धारा 370 खत्म हुई तो कोई भारत का तिरंगा उठाने वाला नहीं मिलेगा, और आज हर घर पे तिरंगा फहराया जा रहा है कश्मीर के अंदर। तो महबूबा मुफ्ती दुष्प्रचार बंद करें। उन लोगों ने, उनके परिवार ने, जो दो परिवार है, मुफ्ती परिवार और अब्दुल्ला परिवार, इन दोनों ने जब कोई काम नहीं किया और आज जम्मू कश्मीर में जो फंडामेंटल राइट है वो लोगों को मिल रहा है, काम का अधिकार मिल रहा है। बहुत सी जगह बिजली नहीं थी, बिजली पहुंचाई है, रोड बन रहा है, काम हो रहा है। तो महबूबा मुफ्ती सिर्फ बयानबाजी कर रही हैं, उनके बयानों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.